हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? Welcome back to my channel. तो यहाँ पे मैं भी जा रही हूँ आटा गूंदने के लिए। तो आज मैंने चाल के आटा गूंद रही हूँ क्योंकि मुझे ना एक दो घून दिख गया था आटे में। तो आटे को चाल दो ना, और मेरे पास बड़ी वाली जो मतलब बड़े होते हैं ना कि ये एकदम मैदा चालने वाला ये जो चलनी है ये है, बट मैं इसी से कर लेती हूँ। स्टील वाला मेरे पास था, आटा वाला, तो फिर वो ख़राब हो गया, टूट गया। अभी स्पर्श आया था कुछ बोलने के लिए कि क्या ही चाहिए उसको, तो वही बता रहा था। और मैं बस सोच रही थी कि चलो ठीक है, जो काम है अभी मैं पहले निपटा लेती हूँ, उसके बाद फिर मैं उसका देखती हूँ कि स्पर्श को क्या बोल रहा है। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले आटा चाल रही हूँ और आटा का जो डब्बा है वो मेरा पाँच के जी का ही है। मैं कई बार सोची कि टेन के जी वाला लेके आऊँ, क्योंकि कभी भी हम आटा ख़रीदते हैं तो दस के जी ख़रीदते हैं, पाँच के जी तो ख़रीदना ही कभी नहीं होता है। तो उसमें से दस के जी में क्या होता है ना, पाँच से छः के जी पाँच के जी आता है और फिर आधा हमें बांध के रखने पड़ता है पैकेट को, तो दिक्कत हो जाती है फिर। और उससे फिर आटा जो पैकेट में रहता है ना वो ख़राब भी हो जाता है अगर एक बार खुल हो गया। वैसे तो हम उसको एकदम पूरा अच्छे तरीके से पैक कर देते हैं, बट फिर भी आ, वो सही नहीं रहता है। एंड उसके बाद मैं अभी पानी लेके और आटा को गूंदने लगी हूँ। ज़्यादा मुझे आटा नहीं लगाना है, थोड़ा ही आटा लगाना है। तो इसको थोड़ा सा गूँथ के रख दूँगी ना तो फिर पता है क्या होता है, अच्छे से सेट हो जाता है। फिर रोटी बनाओ तो रोटी फुली फुली बनती है। तुरंत आटा गूँथ के बनाओ तो फिर वो सही नहीं बनता है। तो मैं दो मिनट के लिए करीब ना इसको रख दी थी। एंड अभी मैं हैंड वॉश कर ले रही हूँ और स्पर्श अपना लगा हुआ है बदमाशी करने में, इधर कर रहा है उधर कर रहा है, लिप्स को कट कर रहा है। लिप्स बोलती हूँ कि नहीं कट करना है, फिर भी लिप्स कट करता रहता है हमेशा। और यहाँ पे ना मैं अभी फ्रिज खोल के देख रही थी कि क्या है क्या नहीं है। और ये सब्ज़ी थी तो सब्ज़ी को मैंने गर्म कर लिया है और थोड़ा सा पाँच मिनट टाइम हो चुका था, थोड़ा बहुत जो काम था वो मैंने निपटाया। और ये सब्ज़ी को मैं अभी गर्म कर ले रही हूँ, कटहल की सब्ज़ी है। और साथ ही साथ अभी मैं जा रही हूँ रोटी बनाने। तो ये मॉर्निंग का टाइम है तो ब्रेकफास्ट तो हमें करना ही करना है। तो ज़्यादा कुछ आज मैंने नहीं बनाया क्योंकि सब्ज़ी रखी हुई है तो सब्ज़ी इसी सब्ज़ी से काम चल जाएगा। बस मैं रोटी बनाऊँगी और मैं और स्पर्श दोनों लोग खा लेंगे। तो पराठे मैंने पूछा पराठे खाओगे स्पर्श, तो स्पर्श ने बोला कि नहीं मैं पराठे नहीं खाऊंगा। तो फिर मैं रोटी ही बनाने लगी हूँ। और पता है रोटी बनाना, रोटी खाना ईजी भी है हमारे हेल्थ के लिए, क्योंकि पराठे में फिर भी ऑयल जाता है, हमें टेस्टी तो लगता है बट हमारे हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता है। और जो रोटी होता है, रोटी में कुछ नहीं होता है, प्लेन है, आप आटा से गूँथते उसको पका के खा रहे हो सब्जी के साथ, तो ये तो हेल्दी होगा ही होगा ना, इसमें हम कुछ तो डाले नहीं है। तो बस यहाँ पर मेरी रोटी भी अभी बन चुकी है और काउंटर टॉप भी मैं इस तरीके से साफ़ कर देती हूँ उसी टॉवेल से, और फिर उसको झाड़ देती हूँ सिंक में और मैं फोल्ड करके रख देती हूँ। बस लास्ट रोटी था, रोटी भी अभी बन चुका है। फिर मैं अभी करूँगी हैंड वॉश। हैंड वॉश करने की तो मुझे आदत हो गई। और यहाँ पे देखिए ये भिंडी की सब्ज़ी है जो स्पर्श को मैं दे दे रही हूँ, मैंगो दे दे रही हूँ और कटहल की भी सब्ज़ी थी तो वो मैं खा लूँगी। एंड यहाँ पे मैं अभी दाल भी रख दे रही हूँ दाल बनने के लिए। और दाल पहले रख दो ना तो सही रहता है, ज़्यादा लेट नहीं होता है दोपहर के लंच में। तो ब्रेकफास्ट करने के बाद ही मैं दाल वगैरह जो भी है ना वो मैं रख दिया करती हूँ, तो बन जाता है जल्दी जल्दी। पानी डाली, इसमें थोड़ा सा नमक डाली हूँ, थोड़ा सा मैं इसमें डालूँगी हल्दी पाउडर।
उसके बाद प्रेशर कुकर बंद कर दूँगी। आप चाहो तो एक दो बूंद ऑयल डाल दोगे तो फिर ये सही रहता है, लेकिन ऑयल मैं नहीं डालूँगी। तो दाल भी मैंने रख दिया। उसके बाद मैं थोड़ा सा नमकीन लेके जा रही हूँ खाने के लिए। अभी टाइम हो चुका था, साढ़े ग्यारह बजे के आसपास का टाइम हो रहा है। और मैं और स्पर्श दोनों लोग बैठ के यहाँ पे खा रहे हैं नमकीन। तो मैंने उसको अलग बाउल में उसी दे दिया था, लेकिन वो बोला कि नहीं, मैं इसी में खाऊंगा। तो मैंने बोला कि चलो ठीक है, हम दोनों एक में ही खा लेते हैं। उसके बाद गाइज़ ये देखिए यहाँ पे ना मैं अभी बीन्स को कट कर रही हूँ। कुछ बीन्स मैंने डाल दिया है मतलब ये हो चुका है शाम का टाइम और मैं अभी खाना बना रही हूँ। तो बीन्स यहाँ पे मैं कट कर ले रही हूँ, कुछ को मैंने डाल भी दिया है, लेकिन सारा कट नहीं हुआ था ना तो दिक्कत हो जाती है। और पहले से कट कर दो तो अच्छे से हो जाता है। तो बस यहाँ पे मैं ये डालते जा रही हूँ, जितनी सब्ज़ी मुझे बनानी है उतना मैं डालूँगी। साथ ही साथ मैं इसमें आलू डाल रही हूँ, क्योंकि बीन्स ज़्यादा मैं भी नहीं खाती हूँ। और और मैं आलू मैं खाती हूँ और स्पर्श भी खाता है आलू। तो आलू तो वो बीन्स भी खा लेता है तो इसीलिए आलू कोई भी सब्ज़ी में ना मुझे डालना ही पड़ता है। तो पतले पतले स्लाइसेस में मैं आलू को कट कर ले रही हूँ और आलू को स्पर्श को बहुत अच्छा लगता है। आलू का चिप्स हो गया, आलू की सब्ज़ी हो गई या फिर आलू सोयाबीन की सब्ज़ी हो गई, सारी सब्ज़ियाँ जो होती है ना स्पर्श को बहुत पसंद है। तो यहाँ पे मैं थोड़ा बहुत हो चुका था ये सब्ज़ी तो उसके बाद मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ हल्दी पाउडर और नमक। और ये बीन्स ना सारा मतलब मुझे सही नहीं लग रहा था और उसके बाद मैं यहाँ पे मटर निकाल रही हूँ। मैं सोची कि मटर भी डाल देती हूँ। और मटर तो बहुत महंगे हैं, आप लोग की इधर सब्ज़ियाँ कैसे है? मटर बहुत महंगी है, लेकिन फिर भी लेके आई थी तो मैं इसको डाल दे रही हूँ। और पहले से छुड़ाया हुआ रहता है तो ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है। तो देखिए बीन्स, आलू और मटर की सब्ज़ी, ड्राई वाली सब्ज़ी बन रही है, इसमें ज़्यादा झंझट नहीं रहता है, बहुत जल्दी बन जाता है ये सब्ज़ी। और ये हो गया था सुबह का टाइम। और यहाँ पे मैंने खीरा कट कर रही हूँ, लंच बॉक्स में पैक कर रही हूँ अभी। और लंच बॉक्स में मैंने खीरा ढेर सारा काट लिया है, या तो पपाया रहता है या खीरा रहता है। और दूसरे बॉक्स में मैं यहाँ पे दही रख दे रही हूँ। तो दही में कई बार बूंदी डाल देती हूँ, रायता बना देती हूँ, खीरे का रायता बना देती हूँ, कभी बूंदी का रायता बना देती हूँ। और उसके बाद मैं अभी बनाने जा रही हूँ रोटी। तो रोटी आटा तो मैं लगा के रखी हुई थी, तो आटा मुझे गूँथना नहीं है अभी, तो मैं यहाँ पे बस रोटी अभी बनाने जा रही हूँ। और दो बॉक्स तो पैक हो चुका है, खीरा का मैंने रख दिया है। कई बार फ्रूट्स मैं एप्पल भी रख देती हूँ, खीरा भी रख देती हूँ, या फिर पपाया ज़्यादा मैं रखती हूँ। हफ्ते में तीन से चार दिन पपाया जाता है और वो ख़त्म हो जाता है तो फिर दूसरी सब्ज़ी जाती है, तो ऐसे ही चलता रहता है। उसके बाद मैं फटाफट से रोटी बनाऊंगी। मैं इस टाइम पे भी पराठे नहीं बनाती हूँ, मैं पराठे बहुत कम बनाती हूँ। दो महीने, ढाई महीने, तीन महीने पे एक बार हमारे घर में पराठे बनते हैं। बट हाँ, रोटी बना दूँगी, इसमें घी लगा दूँगी तो सॉफ्ट हो जाएगा। और पराठे बनाने में टाइम भी लगता है और सुबह सुबह इतना टाइम मेरे पास नहीं रहता है कि मैं पराठे बनाऊं, क्योंकि टाइम देख देख के चलना पड़ता है, मतलब मिनट मिनट देखना पड़ता है। एक मिनट निकल गया, दो मिनट निकल गया, तीन मिनट निकल गया, ऐसे रहता है। तो टाइम के अकॉर्डिंग ही सारा कुछ करना होता है। और ये रोटी एकदम ख़राब सी हो गई, फट गई, कई बार रोटियाँ फट जाती है तो मैं इसको फिर से हटा दी हूँ और उसके बाद फिर मैं दूसरा बेल रही हूँ। और सुबह सुबह का ना मैं कभी भी ब्लॉग शेयर नहीं कर पाती हूँ, बट आज मैं शेयर कर रही हूँ कि मैं किस तरीके से मॉर्निंग टाइम में बनाती हूँ ब्रेकफास्ट। इतनी सुबह उठ के मैं सुबह पाँच बजे उठती हूँ और पौने छः तक मेरा जो ब्रेकफास्ट है, लंच है, वो तैयार हो जाता है। तो यहाँ पे मैं बस अब रोटी फुलाने का टाइम आ गया है। अब धीरे धीरे जल्दी जल्दी मैं सोच रही थी कि बना ही लूँ। और उसके बाद यहाँ पे ना सब्ज़ी भी मैं चेक कर रही हूँ। तो रात में जो सब्ज़ी बनाई थी वो तो उसी टाइम ख़त्म हो गई थी। फिर इस टाइम पे सुबह वाली सब्ज़ी मैं चेक कर रही थी कि सब्ज़ी बनी कि नहीं बनी। तो इस टाइम पे भी वही सब्ज़ी मैं बना रही हूँ और इनको मैं दे दे रही हूँ ब्रेकफास्ट करने के लिए। इन्होंने ब्रेकफास्ट कर लिया है और सॉरी कर नहीं लिया है, कर रहे हैं। और इसी बीच जो रोटी मुझे लंच में देना था उसमें मैं घी लगा दे रही हूँ। लंच बॉक्स में घी लगा के दो ना तो रोटी सॉफ्ट रहती है, नहीं तो फिर वो एकदम हार्ड हो जाती है तो खाना नहीं बनता है रोटी। और बस मैं यहाँ पे घी लगा दे रही हूँ। ये घी घर का ही निकाला हुआ है, मैं इस डब्बे में रख दिया करती हूँ। और उसके बाद बस इसको भी मैं पैक कर दूँगी बॉक्सेस में जो रोटी है। और स्पर्श तो बहुत लेट उठता है, बहुत उसको डांटती हूँ, स्पर्श उठ जा उठ जा, उठता ही नहीं और जब उठता है ना तो रोने चालू कर देता है। कई बार बोलती हूँ आइज़ पे हैंड नहीं रखना है, फिर भी वो आइज़ पे हैंड रख के फालतू का रोता रहता है ना। तो बस यहाँ पे मैं ये पेपर निकाली, पेपर फॉइल, और पहले वाला पेपर फॉइल ख़त्म हो गया था, ये सेकंड वाला पेपर फॉइल ये लेके आए, ये भी सही है। तो मैं यहाँ पे इसको इसमें डाल के और मैं रोटी रख दे रही हूँ और उसके बाद सब्ज़ी भी रख दे रही हूँ। तो देखिए चार बॉक्स तो ऐसे ही हो गया, कई बार और चीज़ें रहती हैं, खीर वीर बना ही रहती हूँ तो या फिर सेवई तो वो भी मैं दे दिया करती हूँ। बट आज तो चार बॉक्स ही हैं तो चार बॉक्स आराम से मैं पैक करके और इसको रख दूँगी मैं बैग में। साथ में पानी की बोतल, अम्ब्रेला ये सब कुछ रख दे रही हूँ क्योंकि बारिश वाला मौसम है, अभी मैंने अम्ब्रेला भी इनको दे दिया है, ये ऑफिस जा चुके हैं अभी। उसके बाद मैं बाहर निकली बाहर निकली, उसके बाद मैं ये प्लांट जो था ना अंदर था, तो अभी बारिश वाला मौसम है तो मैं सोची कि चलो अभी बाहर कर देती हूँ मैं इसको। आ, बाहर कर दूँगी ना तो सही रहेगा, इसमें आ, मतलब पानी आएगा, हवा आएगा, नेचुरल पानी रहता है तो उसकी अलग ही बात रहती है। एंड इस टाइम पे आप देख सकते हैं बाहर का बाहर का नज़ारा, अभी आने वाली है बहुत तेज़ की बारिश, थोड़ी थोड़ी शुरू भी हो चुकी है, बूंदा बूंदी शुरू हो चुकी है। तो गाइस इस ब्लॉग को करती हूँ यहीं पे एंड। मेरी मॉर्निंग रूटीन आपको कैसी लगी आप लोग बताना। अगर आपको ब्लॉग अच्छा लगता है तो प्लीज़ आप लोग लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, शेयर करना और क्या क्या आपको ब्लॉग्स में देखने हैं ये भी कमेंट्स करके बताना। और मेरी मॉर्निंग रूटीन आपको कैसी लगी, मेरा घर कैसा लगा, मेरे प्लांट्स कैसे हैं, देखिए हरे भरे हो गए हैं ना बारिश की वजह से। तो चलिए फिर मिलती हूँ आप लोग के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.